साथियों तीन चार सार पहले ही महाराष्ट में फल और सब्जियों को EPMC के दायरे से भार किया गया था इस बडलाव ने कैसे महाराष्ट के फल और सब्जी उगाने वाले किसानों के स्थिति बडली इसका उदान है स्री स्वामी समर्त फार्मर्स प्रोडूशर कंपनी लिमिटेड एक किसानों का समूह है पूने और मुंबे में किसान साप्ताहिक बजार खुद चला रहे हैं इन बाजारों में लगभग सत्तर गाउं के साड़े चार हजार किसानों का उत्पात सीधे बेचा जाता है कोई बिचोलिया नहीं ग्रामिल युवा सीधे बाजार में खेति और विक्री की प्रक्रिया में शामिल होते हैं इसका सीध हला किसानों को होता है गाउं के नवजवानों को रोजगार में होता है एक और उधारन तमिल नाडू के थेनी जिले का है यहाँ पर है तमिल नाडू केला फार्मर प्रोडूस कमपनी यह फार्मर प्रोडूस कमपनी कहने को तो कमपनी है हकिकत में यह किसानों ने मिलकर के अपना एक समो बनाया है बड़ा लचिली व्यवस्ता है और वो भी पांच से साल पहले बनाया है इस किसान सहुने लोगडाउन के दोरान आसपास के गाउं से सेंक्डो मेट्रिक्टन सब्जियां फलों और केले की खरीदकी और चेनने सहर को सब्जी कंबो किट दिया आप सोचिए कितने नव जवानों को उन्होंने रोजगार दिया और मजा यह है कि बिचोलियों न होने के कारण किसान को भी लाब हुआ वो भोगता को भी लाब हुआ ऐसा ही एक लखनव का किसानों का सम्हूव है उन्होंने नाम रखा है इरादा फार्मर प्रोडिसर इन्होंने भी लोगडाउन के दोरान किसानों के खेतों से सीधे फल और सब्जियां ल यह